ये है iPhone 14। आप में से बहुत सारे लोग पूछते रहते हो कि iPhone 14 की बेस्ट कैमरा सेटिंग बताओ, तो आज की वीडियो में बताता हूँ आपको best camera setting for iPhone 14। तो गाइस शुरू करते हैं कैमरा ऐप से। सबसे पहले मैं आपको कुछ बेसिक फीचर्स बताता हूँ जो कि आपको मास्टर कर लेना चाहिए। जब आप कैमरा ओपन करते हो यहाँ पर फोटोज दिखाई देता है, आपने यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है और राइट स्वाइप कर देना है, तो यहाँ से आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगी। यहाँ से आप अल्ट्रा वाइड में भी स्विच कर सकते हो, वन एक्स पे भी कर सकते हो, जूम इन जूम आउट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। बेस्ट वे है ये वीडियो रिकॉर्डिंग का। और ऐसे आप जब वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो बैकग्राउंड में म्यूजिक भी रिकॉर्ड हो जाता है। और यहाँ पर टैप करके बंद कर देते हैं। और अगर आपने बस में फोटो क्लिक करना है तो यहाँ पर आपने टैप करना है और लेफ्ट स्वाइप कर देना है और सेकंडों में आपके इतने सारे फोटोज क्लिक हो जाएंगे ना। ये देखो आप, मैंने यहाँ पर 55 फोटो क्लिक कर दिए, तो ये आप बस में फोटो क्लिक कर सकते हो इस मेथड से। अब गाइस जो नेक्स्ट सेटिंग है ये स्लोमो की बात करते हैं। स्लो में बहुत सारे यहाँ पे ये गलती करते हैं, जब आप इंडोर में रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपने 120 यहाँ पर सिलेक्ट करना है, क्योंकि इंडोर लाइट में ये स्लोमो सही रहता है। अगर आप 240 रखते हो तो फिर फ्लिकरिंग तरह की दिक्कत आती है। तो यहाँ पर आउटडोर हो तो 240 सेलेक्ट कर लेना, इंडोर में हो तो 120 सेलेक्ट कर लेना। और टाइम लैप्स तो भाई नॉर्मल ही है, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलते नहीं है। यहाँ पर आप सिर्फ एक्सपोजर कम या ज्यादा कर सकते हो। तो अगर आप सनसेट या सनराइज का टाइम लैप बना रहे हो ना तो थोड़ा सा एक्सपोजर कम कर देना, आउटपुट रिजल्ट बहुत अमेजिंग आते हैं। और इसी तरह से नेक्स्ट सेटिंग आ जाती है हमारे सिनेमैटिक मोड की। यहाँ पर आप फोर के थर्टी एफ में सिनेमैटिक वीडियो बना सकते हो। फोर के ही यूज करना है क्योंकि आपके पास iPhone 14 है, iPhone 13 होता है कि उसमें तो सिर्फ एच डी है। यहाँ पर फोर के की आउटपुट अच्छी रहती है। यहाँ पर आप स्वाइप अप करते हो ना, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाती है, ऑटो फ्लैश और ऑन भी कर सकते हो और यहाँ से ऑटो पर रख सकते हो और बंद ही करनी है तो बंद भी कर सकते हो। और इसके अलावा यहाँ से आप डेप्थ भी कम और ज्यादा कर सकते हो, तो ये भी आप यहाँ से कंट्रोल कर लेना। तो यहाँ पर जो डेप्थ होती है ना, इसे इतना एफ फोर पे रखोगे आप तो ज्यादा सही आउटपुट आती है, ज्यादा नेचुरल सा लगता है। और जितना आप कम कर दोगे उतना ज्यादा बैकग्राउंड ब्लर हो जाएगा, बट एज डिटेक्शन में थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है, तो आपने थोड़ा सा कम करके यूज करना है तो बेस्ट आउटपुट आपको देखने को मिलेगी। और इसके अलावा यहाँ पर भी आपको एक्सपोजर की ऑप्शन मिल जाती है, ऑन स्क्रीन या ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हो, फेस टोन अच्छी हो जाती है अगर आप एक्सपोजर थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हो तो। नेक्स्ट ऑप्शन हमारी वीडियो की, वीडियो में यहाँ पर आपको फ्लैश लाइट की ऑप्शन मिल जाती है सेम, और यहाँ से आपका एक्सपोजर की ऑप्शन मिल जाती है। और थर्ड है यहाँ पर हमारा एक्शन मोड। एक्शन मोड तो आपका स्टेबलाइजेशन के लिए काम में आता है, तो यहाँ से आप डायरेक्ट ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर फोटोज में भी अगर आप स्वाइप अप करते हो तो यहाँ पर आपको सबसे फ्लैश लाइट और दूसरा लाइव फोटो की ऑप्शन मिल जाती है। और तीसरा यहाँ से आप फोटोज के कस्टम करके फिल्टर रख सकते हो, तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग टोन वगैरह सेट करके रख लेना इंडोर और आउटडोर के लिए बहुत काम में आता है। जैसे यहाँ पर कूल इफेक्ट में अगर आप रखते हो तो ये सेट कर देता है, जैसे विंटर का मौसम होता है ना उस तरह का अगर आपने वार्म रखना है, समर की थीम रखनी है, यहाँ से आप डायरेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये भी काम का फीचर है, यहाँ से आप इसे ऑपरेट कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे स्टैंडर्ड पर रख रहा हूँ। और इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आपकी फ्रेम आगे, अगर आप स्क्वायर में फोटो क्लिक करते हो, लोगों के लिए फोटो क्लिक करना है तो आप डायरेक्ट स्क्वायर में फोटो सेलेक्ट कर लो। सिक्सटीन बाई नाइन भी आता है जिससे आपकी फोन की रेशियो के अकॉर्डिंग हो जाता है। यहाँ पर मोस्टली जो यूज होता है वो फोर बाई थ्री ही सबसे बेस्ट ऑप्शन रहती है। और इन सब के अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर एक्सपोजर की, ये भी काफी काम में आता है। अगर आपने डार्क थीम में फोटो क्लिक करना है तब आपने इसे लो कर देना, भाई फोटो बहुत कमाल का आता है। और जब आप किसी ग्रीनरी जैसे प्लेस में फोटो क्लिक कर रहे हो तो एक्सपोजर को इंक्रीज करना गाइस, बहुत अच्छा फोटो निकल के आता है। और मैंने पर्सनली ट्राई किया तब आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन है ये अपने टाइमर के आगे, यहाँ से आप थ्री सेकंड और टेन सेकंड का टाइमर रख सकते हो। और उसके अलावा नेक्स्ट जो है यहाँ पर हमारा विविड मोड और ये सब आगे, विविड बहुत प्यारा लगता है, ये भी आप यूज कर सकते हो। बाय the way ये तो बाद में भी कस्टमाइजेशन हो जाती है। फिर पोर्ट्रेट आ गया, पोर्ट्रेट में हमें ये सारी ऑप्शन मिलती है, ये सब तो आपको पता है। फिर अपना लास्ट में ये पैनोरमा मोड आ जाता है, तो ये भी भाई काफी काम में आता है। बट गाइस अब चलते हैं मेन कैमरा सेटिंग की तरफ। यहाँ पर अब लेके चलता हूँ मैं डायरेक्ट, अब आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ कैमरा सेटिंग्स में कौन सी बेस्ट रहेंगी। तो गाइस कैमरा सेटिंग्स काफी सिंपल है iPhone 14 की। अगर iPhone 15 pro की बात करूँ ना तो यहाँ पर काफी सारी कैमरा सेटिंग्स नई भी हैं, इसके ऊपर मैं वीडियो लेके आऊंगा। बट iPhone 14 की बात करूँ तो काफी सिंपल है, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। बट बेस्ट सेटिंग्स मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको रिकॉर्डिंग वीडियो की ऑप्शन मिल जाती है। तो यहाँ पर आपने एक काम करना है, आपके पास iPhone 14 है तो वन ट्वेंटी एट जीबी तो आपके पास मिनिमम होगी ही, तो आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस यूज करना। लो लाइट है तो फोर के थर्टी एफ पी एस की तरफ चले जाना। अगर आपके लिए स्टोरेज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत सारा डेटा है आपके फोन के अंदर, तब आप यहाँ पर टेन एटी पी सिक्सटी रख सकते हो। अदरवाइज आपको यहाँ पर फुल पोटेंशियल चाहिए तो फिर आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस ही रखना चाहिए, क्योंकि इसमें वीडियो बहुत ज्यादा स्मूथ बनती है और बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आते हैं। और यहाँ पर शो पैल फॉर्मेट की ऑप्शन भी रहती है, ये क्यों होती है, ये भाई बहुत काम की होती है, ये हमारे एशियन कंट्री के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। तो जैसे मैंने इसे ऑन कर दिया ना, अब मैं कैमरा ऐप में आ जाता हूँ, वीडियोस में आया तो यहाँ पर अब नई ऑप्शन ऐड हो जाएगी एफ पी एस में। यहाँ पर 24 है और 25 एफ पी एस। तो गाइस ये हमारे टीवी वाले एफ पी एस आ गए। इसमें फायदा ये रहता है, इंडिया की लाइटिंग के अकॉर्डिंग ये बेस्ट है। अगर आप इस तरह के लाइटिंग में भी वीडियो बना रहे हो तो जो फ्लिकरिंग की प्रॉब्लम आती है ना वो आपको नहीं देखने को मिलेगी। अगर आप सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो बनाते हो तो समटाइम ऐसा होता है कि वीडियो में बहुत सारी फ्लिकरिंग आ जाती है, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है यहाँ पर आपके 25 एफ पी एस से। तो ये सेटिंग्स आपकी यहाँ से ऑन होती है पैल फॉर्मेट जब आप ऑन करते हो। उसके बाद में यहाँ पर सेटिंग आती है एनहांस स्टेबलाइजेशन। ये ऑप्शन आप ऑन करके रख सकते हो, इससे वीडियो की स्टेबलाइजेशन बढ़ जाती है। बट आपकी जो कैमरा का जो फ्रेम रहती है ना वो थोड़ी सी क्रॉप हो जाती है। अगर आप इसे बंद कर देते हो, यहाँ से बंद कर दिया हमने, तो थोड़ा वाइड हो जाती है, ज्यादा एरिया कैमरा कैप्चर करता है। तो ये आपने देख लेना है अपने नीड के अकॉर्डिंग। तो मैं तो इसे ऑन ही रखता हूँ फॉर बेस्ट स्टेबलाइजेशन। और यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाती है हमें एक्शन मोड लोअर लाइट की। तो ये आपकी काम में आती है जब आप एक्शन मोड यूज करते हो अपने वीडियो के टाइम। यहाँ पर ऑप्शन रहती है ना एक्शन मोड की। अगर लो लाइट है, जैसे यहाँ पर लिखा आ रहा है मोर लाइट रिक्वायर्ड, तो यहाँ पर आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हो ना, तो आप यहाँ पर लो लाइट में जब वीडियो बनाओगे, जैसे यहाँ पर अब मैं लो लाइट में वीडियो बनाता हूँ एक्शन मोड के साथ, तो यहाँ पर स्टेबलाइजेशन थोड़ी सी कम हो जाएगी बट वीडियो की आउटपुट अच्छी आएगी। तो ये आपने देख लेना है। यहाँ पर मेरे हिसाब से अच्छी क्वालिटी के लिए आपको ये सेटिंग ऑन कर देनी चाहिए। थोड़ी सी स्टेबलाइजेशन कम होगी बट हाँ रिजल्ट अच्छे आते हैं। नेक्स्ट है एच डी आर।
और ये 10 बिट में रिकॉर्ड होती है, तो ये आपकी नीड के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। एचडीआर में हाई डायनेमिक रेंज में वीडियो बनती है और अगर आप फैन हो एचडीआर Videos के, आपको अच्छी लगती है एचडीआर Videos, तो आप ऑन करके रखो। और Instagram पर भाई एचडीआर Videos बहुत प्यारी लगती हैं क्योंकि अलग से एक ब्राइट लाइट सी नजर आती है, तो आपने देख लेना है, जरूरत है एचडीआर की तो इसे ऑन रख लेना। और नेक्स्ट है यहाँ पर ऑटो एफपीएस, अगर आप इसे ऑन रखते हो तो जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो तो उस टाइम ये एफपीएस को ऑटोमेटिकली अप एंड डाउन कर देता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप वीडियो बना रहे हो और एकदम से लाइट लो हो गई तो वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम एफपीएस 30 पर चले जाएंगे और जब लाइट इंक्रीज हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली 60 एफपीएस पर आ जाएंगे। तो ये करता है यहाँ पर ये ऑटो एफपीएस फीचर। तो ये काम का भी है, बट वीडियो में एकदम से चेंज आ जाता है 30 एफपीएस से 60 एफपीएस का, तो वो थोड़ा अजीब भी लगता है। और यहाँ पर नेक्स्ट फीचर है लॉक कैमरा। तो ये गाइस जैसे आप ऑन करते हो ना तो ये इसका फायदा रहता है, ये ऑटोमेटिकली जब स्विच हो जाता है ना कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग से तो ये उसे होने नहीं देता है। तो इस ऑप्शन का भी आप यूज कर सकते हो। और लास्ट में यहाँ पर ऑप्शन आती है व्हाइट बैलेंस को लॉक करने की, तो ये भी आप ऑन करके रखो, इसका फायदा रहता है। अगर आप कहीं इंडोर रिकॉर्ड कर रहे हो और आपको एक स्टेबल आउटपुट चाहिए तो एक बार आप व्हाइट बैलेंस को लॉक करके रख दो और उसके बाद बढ़िया आउटपुट मिलती है। और गाइस iPhone एक और बढ़िया फीचर रहता है फोकस को लॉक करने का। जैसे मैंने यहाँ पर एलेक्सा के ऊपर फोकस को लॉक कर दिया, अब इसके ऊपर फोकस रहेगा। और इन सेटिंग्स के बाद यहाँ पर हमारे पास रिकॉर्ड स्लोमो की ऑप्शन आती है, ये तो आप ऐप से भी चेंज कर सकते हो। और सेकंड यहाँ पर रिकॉर्ड सिनेमैटिक है, तो यहाँ पर हमने पैल फॉर्मेट ऑन किया था ना, तो यहाँ पर आप फोर के ट्वेंटी फाइव पैल में रखोगे, इंडिया में रहते हो तो ज्यादा बेस्ट आउटपुट आपको मिलेगी। वैसे फोर के थर्टी एफपीएस भी आप यूज कर सकते हो, बट अगर फ्लिकरिंग की दिक्कत आ रही है तो आपने पैल फॉर्मेट यूज करना है। और नेक्स्ट जो हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पर फॉर्मेट्स की ऑप्शन है, यहाँ पर हाई एफिशिएंसी आता है और मोस्ट कंपेटेबल आता है। तो गाइस सीधी सी बात बताऊं, अगर आपके पास iPhone है और मैकबुक है, apple प्रोडक्ट्स ही है आपके पास, तो हाई एफिशिएंसी ही यूज करना। और अगर आपके पास iPhone है और आपके पास एंड्रॉइड फोन है या फिर विंडोज है तो आप मोस्ट कंपेटेबल यूज करना, क्योंकि ये फॉर्मेट जो होता है मोस्ट कंपेटेबल, ये आपके बाकी डिवाइसेस के लिए भी अच्छा रहता है। यहाँ पर बिट रेट अलग चलता है थोड़ा और हाई एफिशिएंसी apple प्रोडक्ट्स के लिए बेस्ट रहता है। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट सेटिंग है हमारा प्रिजर्व सेटिंग। ये हमारी नॉर्मल प्रिजर्व सेटिंग है। जैसे आप कोई सेटिंग ऑन कर देते हो, जैसे डेप्थ कंट्रोल आपने ऑन कर दिया तो ये आपका सेव रहेगा। जब भी आप अपने iPhone में डेप्थ को एक बार सेट कर दोगे तो जब सेकंड टाइम आप ओपन करोगे तो वो उतना ही आपको देखने को मिलेगा। जैसे आपने यहाँ पर एक्शन मोड ऑन कर दिया और उसके बाद आपने ऐप में यहाँ पर एक्शन मोड ऑन कर दिया और आपने ऐप को बंद कर दिया, नेक्स्ट टाइम जब आप ऐप को ओपन करोगे तो एक्शन मोड आपका ऑन ही रहेगा। तो ये होता है हमारा इस सेटिंग की वजह से। जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो आप यहाँ पर प्रिजर्व करके रख सकते हो। और नेक्स्ट है हमारे पास रिकॉर्ड स्टीरियो साउंड। तो ये गाइस बढ़िया रहता है, इसे ऑन रखो, इससे ऑडियो काफी बढ़िया रिकॉर्ड होती है। जब आप कहीं जूम भी करते हो तो वहां की ऑडियो ये कैप्चर करता है, और अगर आपको इसकी जरूरत नहीं है तो बंद कर देना, फिर नॉर्मल ऑडियो रिकॉर्ड करेगा। सम टाइम थोड़ा डिपेंड करता है किस तरह के आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो उस टाइम। यहाँ पर आपने देख लेना, जब आपको स्टीरियो रिकॉर्डिंग की जरूरत नहीं है तब इसे बंद कर देना, अदरवाइज इसे ऑन ही रखना। यहाँ पर यूज वॉल्यूम up button to wash photo, ये भी आप कर सकते हो। ये जो बटन होते हैं ना, ये हम आपके वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए काम में आते हैं। बट हाँ, अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो यहाँ से आप वर्स्ट में फोटो क्लिक कर सकते हो उस सेटिंग को ऑन करने के बाद, और ऐसे आप नॉर्मल फोटो क्लिक कर सकते हो। और अगर आप इस सेटिंग को बंद कर देते हो तो यहाँ पर नॉर्मल ये कैमरा में वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए वर्क करेगा इस तरह से। और गाइस नेक्स्ट है यहाँ पर स्कैन क्यूआर कोड, भाई इसे तो ऑन ही रखो, ये बहुत काम में आता है। डायरेक्ट आप अपने कैमरा ऐप से किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो, बस आपने क्यूआर कोड सामने लेके आना है और वो स्कैन हो जाएगा। और नेक्स्ट है यहाँ पर शो डिटेक्टर टेक्स्ट, तो ये काम में आता है। टेक्स्ट आप यहाँ से डायरेक्ट रीड कर सकते हो, कॉपी वगैरह कर सकते हो। तो इस सेटिंग्स को भी आप ऑन रखोगे तो फायदे में रहोगे। और यहाँ पर नेक्स्ट है ग्रिड के ऑप्शन, ये भी बहुत काम में आती है कैमरा में, इससे आपको पूरा अलाइन हो जाता है, कोई ऑब्जेक्ट आपने सेंटर में रखना है तो आपको पता लगता रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर लेवल के ऑप्शन है, ये भी काम में आती है, इससे लेवल का पता लग जाता है। जब आप फोटो क्लिक करते हो ना तो एक लाइन सी बीच में बन के आ जाती है, जो कि ये आप देख सकते हो कि आपका कैमरा सीधा है या फिर थोड़ा टिल्ट है, जो कि जायरोस्कोप की मदद से होता है। तो इसे भी ऑन रखो। इन सेटिंग्स की वजह से थोड़ा कैमरा बैटरी भी ज्यादा यूज करता है, बट हाँ आपको बेस्ट आउटपुट चाहिए फोटोज में तो आप इन्हें ऑन करके रखो। और मिरर सेल्फी भी भाई ये आपको पता ही है। और व्यू आउटसाइड द फ्रेम, इसे भी आप ऑन रखो, ये अच्छा रहता है जब फोटो क्लिक करते हो, आउटसाइड द फ्रेम का फोटो क्लिक हो जाता है, जिसे आप बाद में एडिटिंग में एनहांस कर सकते हो अपने फोटो की जो रेंज रहती है। और नेक्स्ट हमारे पास फोटोग्राफिक स्टाइल है, जो कि मैंने आपको पहले बता दिया। तो हमारे यहाँ पर वार्म टोन होगी, कूल टोन होगी, ये सब कुछ आप यहाँ से यूज कर सकते हो। नेक्स्ट सेटिंग है हमारे पास प्रायोरिटाइज फास्ट शूटिंग, तो ये काम में आती है जब आप फास्ट फोटो क्लिक कर रहे हो ना, तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से आपके फोटोज की क्वालिटी को मेंटेन रखता है। काम का फीचर है, इसे ऑन रखो। और लास्ट में यहाँ पर लेंस करेक्शन का फीचर है, जो कि आपकी लेंस के डायरेक्शंस को करेक्ट करता है। तो ये सिंपल जैसे फीचर्स हैं। तो गाइस यही है कैमरा सेटिंग्स, कुछ ज्यादा कुछ है नहीं, बट यहाँ पर मैं आपको कुछ और चीजें बता सकता हूँ। जैसे कैमरा से जब आप फोटोज वगैरह क्लिक करते हो ना, तो यहाँ पर आपकी लोकेशन भी आ जाती है, तो इस चीज को आप बंद भी कर सकते हो। इसका फायदा भी है, वैसे आपको पता लगता रहता है कि आपने कौन सा फोटो कौन सी जगह पर क्लिक किया था, बट इससे बैटरी भी काफी यूज होती है। तो आप प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आके यहाँ पर लोकेशन सर्विसेज में आके यहाँ पर इसे नेबर पे कर सकते हो। इससे जब भी आप कोई भी फोटो क्लिक करते हो तो उसकी लोकेशन यहाँ पर नहीं आएगी, यहाँ से आप मैन्युअली वैसे ऐड कर सकते हो। इससे थोड़ा ये है कि जब आप कैमरा यूज करते हो ना तो फोन जल्दी हीट नहीं होता है और आपका फोन का बैटरी बैकअप भी जल्दी नहीं गिरता है। थोड़ा काम का है, वैसे देख लेना आप अपने नीड के अकॉर्डिंग इसे ऑन करना है या फिर ऑफ करना है। तो फिर गाइस यही सब है इस फोन की कैमरा सेटिंग में, कुछ एक्स्ट्रा तो है नहीं भाई, यही सिंपल जैसे है, यही आप फॉलो करोगे तो आपके फोन की जो कैमरा आउटपुट है वो बढ़िया हो जाएगी। और मैं आपको बता देता हूँ एक चीज, जो iphone के कैमरा लेंसेज होते हैं ना, इनको आपको नॉर्मल कपड़े के साथ में साफ नहीं करना चाहिए। इससे लॉन्ग टर्म में जो कैमरा लेंस के ऊपर एक कोटिंग की गई होती है ना, वो खराब हो जाती है और लॉन्ग टर्म में कैमरा की क्लियरिटी कम हो जाती है, थोड़े बहुत स्क्रैचेस भी आ जाते हैं। वैसे नॉर्मली दिखते नहीं है बट एक कोटिंग की गई होती है वो चली जाती है। तो आप कहोगे कि कैमरा तो गंदा होता रहता है, तो यहाँ पर इसके लिए माइक्रो फाइबर क्लोथ्स आते हैं ना, तो उनसे कैमरा लेंस साफ करो भाई। कैमरा लेंस जो है ना वो ज्यादा टाइम तक बिल्कुल सही रहते हैं, पाँच छह साल तक। अदरवाइज थोड़ी क्लियरिटी में फर्क आ जाता है। और गाइस मैं आपको एक और चीज बताता हूँ, ये iphone है और इसमें मैं फ्रंट और बैक कैमरा सेम टाइम पे यूज कर रहा हूँ, ये आप देख सकते हो। और ये मल्टीपल मोड्स में वर्क करता है। और ये जो मैंने अभी किया है ना, ये आप अपने iphone 14 में भी कर सकते हो। अगर आप जानना चाहते हो कैसे किया है मैंने, तो बताना कमेंट सेक्शन में, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊंगा। और जो लोग कहते हैं ना कि iphone में आप फ्रंट और बैक कैमरा एक साथ में यूज नहीं कर सकते हो, भाई क्यों नहीं कर सकते, कर सकते हैं हम, बस थोड़ा सा ट्रिक है, वो मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा। बाकी iphone 14 में यही सब है गाइस, इससे एक्स्ट्रा तो मैं क्या ही बताऊं, यही होता है सेटिंग्स। बस आपने सिर्फ अकॉर्डिंग टू सिचुएशन यूज करना होता है कैमरा की सेटिंग्स, और आपको बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। बस मैंने आपको बता दिया, आपने इनको अडेप्ट कर लेना है और जैसे जरूरत है आपको उसके अकॉर्डिंग सेटिंग ऑन करके मस्त रिजल्ट ले लेने। तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। अब आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और मेरे सेकंड चैनल का और ब्लॉग चैनल का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां पर भी आ जाना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। इंस्टा पर भी फॉलो कर लेना। और अगर आप फेस टू फेस मुझसे बात करना चाहते हो तो एक फैन कॉल ऐप है, वहां पर आप स्लॉट बुक करके वीडियो कॉल पर बात कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, love you all guys, take care and bye bye.